अभिनंदन है जी सभी का KRISHAV ART पर। आज हम आपको दुपट्टा पेंटिंग करना बताएँगे। जो ये आप देख रहे हैं, इसके साथ का पहले हमने सूट किया था। उन्हों को, उनको सूट अच्छा लगा और उन्होंने कहा कि हमें दुपट्टा भी रेडी करके दें। इसी से हम आपको बता रहे हैं कि किस तरह से दुपट्टा पेंटिंग किया जाता है। और इस तरह से हमने जैसे पत्तियाँ आपको पहले सूट में दिखाई थी हमने बना के, उसी तरह से पत्तियाँ बना के डबल शेड वाली, उस पर हमने गोल्डन कलर की आउटलाइन की है। और उसके बाद हम आपको फूल बनाना बताएँगे। और जब भी आपने दुपट्टा पेंटिंग करना है तो आपने जो कलर हैं वो सूट के अकॉर्डिंग दुपट्टे पर पतले ही रखने हैं, ज़्यादा उस पर गाढ़े कलर नहीं लगाएँगे। अगर हम ज़्यादा गाढ़ा कलर लगाएँगे तो आपका जो दुपट्टा है वो वो हार्ड हो जाएगा कपड़ा और वो आपको जो फिनिशिंग है उसकी वो भी अच्छी नहीं आएगी। और वो जो कलर है अगर आप मोटा लगा देंगे उस पर ज़्यादा गाढ़ा लगा देंगे तो जो दुपट्टा है वो ज़्यादा हार्ड दिखाई देगा। वो जब आप उसे पहनेंगे या ओढ़ेंगे तो वो अच्छा नहीं दिखाई देगा, स्मूथ नहीं होगा। इस तरह से हमने पतला कलर लगा के उसकी शेडिंग करनी है। बाहर वाली साइड जैसे हम हर वीडियो में बताते ही हैं आपको, वाइट कलर लगाना है और बीच वाली साइड जो है हमने पिंक कलर लगाया है। आप कोई भी और कलर लगाना चाहें तो आप किसी भी कलर से इसी तरह से वाइट और दूसरे कलर से उसकी शेडिंग कर सकते हैं। और हमने जो बीच वाला पार्ट है वो ऊपर वाली साइड से वाइट रखा है क्योंकि वो पत्तियों के पार्ट अलग-अलग दिखाई दिए दे रहे हैं। और इसी तरह से सारा कंप्लीट कर लेना है। और ऊपर वाली साइड भी हमने थोड़ा सा वाइट लगा के उसकी अच्छी तरह से मिक्सिंग कर देनी है। और जो बीच वाला पार्ट है उसमें हम आ, उसके पार्ट बना देंगे और बीच में थोड़ा सा बूर भर देंगे। वो आप ट्रिपल ज़ीरो से भी बना सक भर सकते हैं और डबल ज़ीरो से भी। और इसी तरह से हम बाहर वाली साइड है जो उसकी आउटलाइन कर देंगे वाइट से, ताकि जो हमारा डिज़ाइन है वो और भी अच्छा उभर के आ सके। और इसी इस साथ हम इसकी कलियाँ बना देंगे। जो बाहर वाली साइड हमने ग्रास टाइप एक हरी डंडियाँ निकाली हुई हैं, उनके आगे हम जो है कलियाँ बनाएँगे। वो भी हम वाइट कलर ऊपर वाली साइड रख के इसी तरह से हमने कलियाँ बनानी है। और जो हमने नीचे वाली साइड लगाना है वो भी देखिए वाइट कलर ऊपर वाली साइड ही रखना है। इसी तरह से हम जो है कलियाँ बना देंगे। जहाँ जहाँ भी हमने बनानी है। और इसी तरह से हम दूसरी साइड भी ऊपर वाली साइड वाइट रख के और फिर नीचे वाली साइड है जो वो भी ऊपर वाली साइड ही वाइट रखना है और हम कलियाँ इसी तरह से बना देंगे। और जो छोटी पत्तियाँ होती हैं वो बहुत सुंदर लगती हैं, वो भी हम जो इर्द गिर्द है फूल के वो बना देंगे। और इसी तरह से हमारा जो डिज़ाइन है वो सारा कंप्लीट हो जाता है। और अगर आपने दुपट्टा पेंटिंग करनी है तो आप कलर जो हैं वो सूट के अकॉर्डिंग थोड़े पतले ही रखने हैं। और इसी तरह से हम पर्पल, डार्क पर्पल कलर के फ्लावर बनाएँगे। जो पर्पल कलर हमने बीच में रखा है वो डार्क है और बाहर वाली साइड लाइट कलर है। इसी तरह से हम उनमें छोटे फूलों में बूर भर देंगे, यो जो कि येलो कलर से भरा है हमने। इसी तरह से सूट और दुपट्टा हमारा रेडी हो जाता है। और ये जो है आपने इसी तरह से बनाना है।